हेलो एवरीवन, मैं Advocate Vikrant Hudda और आज हम बात करेंगे उस कन्फ्यूजन के बारे में जो आमतौर में लोगों में होता है। लोगों को ये बड़ा कन्फ्यूजन रहता है कि lawyer, advocate, public prosecutor, advocate general, इनमें क्या डिफरेंस होता है। तो उसी डिफरेंस को हम आज के वीडियो में क्लैरिफाई करेंगे। सबसे पहले जानते हैं Lawyer कौन होता है। Lawyer वह व्यक्ति होता है जो लॉ की पढ़ाई करने के बाद लॉ की डिग्री हासिल करता है, चाहे वो तीन साल की एलएलबी करने के बाद हो या फिर पाँच साल की एलएलबी करने के बाद हो। उसे कंप्लीट करने के बाद में वह व्यक्ति कहलाता है Lawyer यानी vakil. अगर यही लॉ की डिग्री कोई व्यक्ति इंग्लैंड से करता है तो वह कहलाता है barrister. और लॉ की डिग्री हासिल करने के बाद अगर आप बीसीआई यानी बार काउंसिल ऑफ इंडिया का एग्ज़ाम देके अपने आप को एनरोल करा लेते हैं तो वह व्यक्ति कहलाता है Advocate यानी अधिवक्ता यानी आधिकारिक वक्ता जो किसी को कोर्ट में रिप्रेजेंट करने का अधिकार रखता है। और जो व्यक्ति, जो Advocate स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से पीड़ित का पक्ष रखने के लिए कोर्ट में अपॉइंट होता है वह कहलाता है public prosecutor. और जो व्यक्ति, जो Advocate स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से स्टेट गवर्नमेंट को कोर्ट में रिप्रेजेंट करता है वह कहलाता है Advocate General. और जो व्यक्ति, जो Advocate सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से सेंट्रल गवर्नमेंट को कोर्ट में रिप्रेजेंट करता है वह कहलाता है attorney general. और जो व्यक्ति, जो Advocate attorney general का असिस्टेंट होता है या उसे असिस्ट करता है वह कहलाता है solicitor general. ये एक बहुत ही मामूली सा डिफरेंस था जो सभी को पता होना चाहिए और ख़ासकर उन लोगों को जो लिटिगेशन या लॉ के फील्ड से जुड़े हुए हैं। आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा ये प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में नीचे लिख के बताइएगा। और अगर आपके माइंड में कोई टॉपिक है जिस पे आपको लगता है कि मुझे वीडियो करना चाहिए तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे वो भी बताइएगा, मुझे बड़ी खुशी होगी। और आज के इसके वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।